नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के ग्रामीण इलाकों में भी पहुंचेगी डायल 112 की पुलिस। अब नौकरी के लिए नहीं करना होगा Bihar से बाहर पलायन। टैक्स नहीं देने वाले कोचिंग संस्थानों पर कसेगा शिकंजा। Bihar के इस महिला के नाम को भेजा जाएगा राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए। वसीम जाफर ने टीम इंडिया को लगाई लताड़। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सीएम के जनता दरबार में पहुंचा जमीन कब्जा की शिकायत। आज हो रहे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जनता दरबार में एक महिला फरियादी पहुंची, जिसने नीतीश कुमार से शिकायत करते हुए कहा कि उनके जमीन पर दबंग लोगों के द्वारा कब्जा कर लिया गया है। जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तुरंत अफसर को फोन लगाया और निर्देश दिया कि इस मामले को जल्द से जल्द सुलझाया जाए। वहीं दूसरे फरियादी ने भी अपनी जमीन से जुड़े मामलों को ही नीतीश कुमार के सामने रखा। फरियादी ने शिकायत करते हुए कहा कि सरकारी जमीन पर कब्जा कर लिया गया है और उस स्कूल की जमीन पर मकान बनाया जा रहा है। इस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजस्व विभाग के अपर मुख्य सचिव को फोन लगाया और निर्देश दिया कि स्कूल की जमीन पर कब्जा की जा रही है, इसलिए इस मामले को देखिए और तुरंत इस पर एक्शन लीजिए। Bihar के ग्रामीण इलाकों में भी पहुंचेगी डायल 112 की पुलिस। क्राइम एम्बुलेंस व फायर ब्रिगेड से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो डायल 112 की पुलिस कारगर साबित हो रही है। इसी को देखते हुए अब Bihar के ग्रामीण क्षेत्रों में भी डायल 112 की पुलिस टीम को तैनात करने की योजना बनाई जा रही है। इसके, इसके साथ ही इन पुलिस टीम को ड्यूटी करने में सहूलियत हो, इसके लिए उन्हें दी जाने वाली सुविधाओं को भी बढ़ाने पर भी विचार किया जा रहा है। बता दें कि अब कुछ ही दिनों में इन पुलिस कर्मियों की तैनाती दो शिफ्टों में बढ़ाकर तीन शिफ्टों में कर दी जाएगी। हालांकि अब तक इन पुलिस कर्मियों को विभाग की ओर से हथियार मुहैया नहीं कराया गया है, इसलिए इस पर भी विभाग की ओर से विचार की जा रही है। अब नौकरी के लिए नहीं करना होगा Bihar से बाहर पलायन। अब Bihar के लोगों को रोजगार के लिए Bihar से बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी। बता दें कि अब हमारे यहाँ जिस भी प्रोडक्ट का निर्माण किया जाएगा उसे राष्ट्रीय समेत अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में भी भेजे जाएंगे। जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा बेला इंडस्ट्रियल एरिया में बैग क्लस्टर का उद्घाटन किया गया, जिसमें जीविका के उनचालीस सदस्यों का चयन किया गया है। वहीं इन उनचालीस सदस्यों में से दस महिला उद्यमियों की शुरुआत कर दी गई है, जिसमें कुल दो सौ चौसठ दीदियां शामिल हैं। जानकारी के लिए बता दें कि जिन जीविका दीदियों का उद्योग की कमान दी गई है उनमें सोनी देवी, प्रियंका कुमारी, मीना कुमारी, कविता देवी, राधा देवी, कांति देवी, अंजू कुमारी, विनीता कुमारी, मंजू कुमारी और बबीता कुमारी शामिल हैं। लालू के ऑपरेशन से पहले Rohini Acharya ने किया ट्वीट। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की किडनी ट्रांसप्लांट को लेकर कई स्थानों पर पूजा अर्चना की जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर उनकी बेटी Rohini Acharya ने भी सोशल मीडिया पर ट्वीट कर अपने पिता के लिए लोगों से दुआ करने की अपील की है। बता दें कि Rohini Acharya ने ट्वीट करते हुए अपने पिता लालू यादव के साथ अस्पताल से एक फोटो साझा की है और कैप्शन में लिखा है कि ready to rock and roll, wish me a good luck. जानकारी के लिए बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब Rohini Acharya के द्वारा अपने पिता लालू यादव को लेकर ट्वीट किया गया हो। इससे पहले भी वो कई बार ट्वीट कर चुकी हैं। VTR के पास संघर्ष खत्म करने को पांच गांवों को बनाया जाएगा मॉडल।
वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में मानव और जंगली जानवरों के बीच संघर्ष को खत्म करने के लिए पांच गांवों को एक मॉडल के तौर पर विकसित किया जाएगा। Bihar के chief wild life warden P K Gupta के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar सरकार इस योजना को सफल बनाने के लिए भारतीय वन्य जीव trust, national trust for nature conservation Chester zoo से हाथ मिलाने की कोशिश कर रही है। इसके लिए Bihar सरकार की ओर से परियोजना के लिए आवेदन किया गया था, जिस पर विभाग की ओर से इस पहल को लेकर हरी झंडी दिखा दी गई है। बताते चले कि इस परियोजना को तीन सालों तक चलाया जाएगा। वहीं इस परियोजना की शुरुआत 2023 से शुरू की जाएगी। इस तारीख से Patna के सड़कों पर दौड़ेगी AC वाली 50 CNG बसें। Bihar राज्य पथ परिवहन निगम की ओर से जल्द ही Bihar की राजधानी Patna के सड़कों पर 75 नई CNG बसों की शुरुआत होने वाली है। हालांकि इन 75 CNG बसों में 50 CNG बसें AC बसें हैं, तो वहीं बची 25 CNG बसें नॉन AC हैं। फिलहाल इन बसों के परिचालन को लेकर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की जा रही है, जो कि 15 से 20 दिनों में पूरी हो जाएगी और इन बसों को परमिट भी जारी कर दिया जाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि इन बसों का परिचालन Patna की सड़कों पर दिसंबर के अंत में या जनवरी के पहले सप्ताह में शुरू कर दी जाएगी। इन बसों के परिचालन की शुरुआत होने से डीजल से चलने वाली बसों के परिचालन को बंद कर दिया जाएगा। Buxar में खुलेगा Science Center और बनेगा Planetarium. Bihar के Buxar जिले में डीएम अमन समीर की ओर से शानदार आधुनिक तकनीक पर आधारित Science Center और Planetarium का निर्माण किया जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि Science Center और Planetarium में कुल 50 बच्चों के बैठने की जगह होगी और साथ ही बच्चों के अध्ययन करने की भी व्यवस्था उपलब्ध करवाई जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार इस प्रोजेक्ट के निर्माण को लेकर टेंडर जारी कर दिया गया है और जल्द ही इसके निर्माण की भी शुरुआत कर दी जाएगी। इसके साथ ही इस प्रोजेक्ट के लिए ई निविदा प्रकाशित की गई है। Bihar के इस महिला के नाम को भेजा जाएगा राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए। Bihar के अररिया जिले में जोकीहाट प्रखंड की मटियारी पंचायत रहीकपुर एचएससी में कार्यरत एएनएम नीलम कुमारी के नाम को राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चयन किया गया है। बता दें कि उनके कार्य को देखते हुए और उस कार्य के प्रति उनके उत्साह को देखते हुए उनके नाम को राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए भेजा जाएगा। दरअसल वह अपने काम के प्रति इतनी समर्पित है कि कम से कम दो दिन बकरा नदी के बीच से कमर भर पानी से पैदल गुजर कर रहीकपुर से बढ़ा गर्भवती माता और बच्चों को टीका लगाने जाती है। बता दें कि वह एक दिन में 15 से 20 टीके लगाती है। उनके इसी कर्तव्य निष्ठा को देखकर उनके काम के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए भेजा जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश ने डॉक्टर संदीप सेन को अर्पित की श्रद्धांजलि। बीते दिन डायग्नोस्टिक के निदेशक एवं प्रख्यात पैथोलॉजिस्ट स्वर्गीय डॉक्टर संदीप सेन का निधन हो गया, जिसके बाद Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा उनके निवास स्थल पर पहुंचकर उनके पार्थिव शरीर पर पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। इसके साथ ही उन्होंने डॉक्टर के परिजनों से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना भी दी। इसी दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ वित्त, वाणिज्य कर एवं संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी, Bihar राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष उदयकांत मिश्रा सहित अन्य लोगों के द्वारा भी डॉक्टर के पार्थिव शरीर को पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई।
Bihar के पांच जिलों में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे। राज्य में धीरे धीरे ठंड में बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं पांच जिले ऐसे हैं जहां न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे पाया गया है। बता दें कि Bihar के वे पांच जिले जहां न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे पाया गया है, उनमें सबौर, जमुई, गया, बांका और समस्तीपुर जिला शामिल है। इसके साथ ही मौसम विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार प्रदेश में पछुआ हवा की रफ्तार छह से आठ किलोमीटर प्रति घंटा की है। वहीं अगर राजधानी Patna के न्यूनतम तापमान की बात करें तो यहाँ का न्यूनतम तापमान शून्य दशमलव छह डिग्री तक गिरा है। बताते चले कि मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश का औसत न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। टैक्स नहीं देने वाले कोचिंग संस्थानों पर कसेगा शिकंजा। Bihar के वैसे कोचिंग संस्थान जो सरकार को टैक्स नहीं देते हैं, उन पे वाणिज्य कर विभाग की ओर से लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसके साथ ही विभाग की ओर से इन कोचिंग संस्थानों से आग्रह भी किया गया है कि वे जल्द से जल्द जीएसटी में पंजीयन करवा ले। लेकिन वैसी कोचिंग संस्था जिन्होंने अब तक पंजीयन नहीं करवाया है, उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली है। जानकारी के लिए बता दें कि वाणिज्य कर विभाग अब पंजीकृत और गैर पंजीकृत कोचिंग संस्थानों का निरीक्षण करेगा। बताते चले कि वाणिज्य कर विभाग की ओर से Bihar के Patna समेत सत्ताईस जिलों के बत्तीस कोचिंग संस्थानों का निरीक्षण किया गया था। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए 10 दिसंबर को लगेगी मुहर। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ललन सिंह को चुना जाना लगभग तय हो चुका है। हालांकि इसे लेकर अब तक कोई औपचारिक घोषणा नहीं की गई है। ललन सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने जाने पर अंतिम रूप से मोहर 10 दिसंबर को होने वाली पार्टी की राष्ट्रीय परिषद के बैठक में लगाई जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि यह बैठक जदयू प्रदेश मुख्यालय के कर्पूरी सभागार में तीन बजे से आयोजित किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत पार्टी के करीब एक सौ छियासी सदस्य शामिल होंगे। इसके अलावा ग्यारह दिसंबर को पार्टी का खुला अधिवेशन आयोजित किया जाएगा। यह अधिवेशन Patna के श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में दोपहर करीब 12 बजे से शुरू होगा, जिसमें मुख्यमंत्री समेत पार्टी के तमाम नेता मौजूद होंगे। G-20 की अध्यक्षता को लेकर सर्वदलीय बैठक। अगले साल सितंबर में होने वाली G-20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत के द्वारा की जाएगी। इसे लेकर केंद्र सरकार के द्वारा आज यानी सोमवार को दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में बैठक आयोजित किया गया है, जिनमें सभी पार्टी के प्रतिनिधियों की रहने की उम्मीद है। हालांकि आरजेडी इस बैठक में शामिल नहीं हो पाएगी और साथ ही जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का भी इस बैठक में शामिल होने को लेकर सस्पेंस बना हुआ है। जानकारी के लिए बता दें कि बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी दलों से सुझाव लेंगे और इस दौरान ही रणनीतियों को अंतिम रूप दिया जाएगा। बता बताते चले कि G-20 का शिखर सम्मेलन अगले वर्ष 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। वसीम जाफर ने टीम इंडिया को लगाई लताड़। भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जाने वाले पहले मैच में भारत को बांग्लादेश से हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद भारत के पूर्व क्रिकेटर वसीम जाफर ने टीम इंडिया को लताड़ लगाई है। उन्होंने कहा है कि भारत की ओर से मोहम्मद सिराज, कुलदीप सेन और दीपक चाहर के द्वारा प्रभाव छोड़ा गया है। वहीं राहुल के अलावा कोई बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर सका। उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए गेंदबाजी मजबूत पक्ष रहा, लेकिन भारत की रणनीति खराब रही। उन्होंने आगे कहा कि टॉस हारने के बाद भारत अतिक्रामक रवैये से खेलता रहा और इकतालीस दशमलव दो ओवरों में ऑल आउट हो गया। वहीं अगर भारतीय टीम की ओर से बीस पच्चीस रन और बनाए होते तो इस मैच का परिणाम अलग होता और शायद भारत की ही जीत होती।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद Bihar की राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां सोमवार को पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, रविशंकर, कविता कुमारी, मोहम्मद शकीर हुसैन, मंगिता भारती, कुलदीप कुमार, छवि नाथ राम, राजीव कुमार, आर्या अमन, उमेश ऋषिदेव, निधि कुमारी, देवाशीष गोपाल, मुतुर रंगीला, दीपक कुमार, गौनर शर्मा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड कैसा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।